नमस्कार आपका स्वागत है दे न्यूस पर आपके साथ मैं शुष्टी मिश्राइक बुरी खबर सामने यह आई है कि कहीं न कहीं प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी को किसी की नजर लग गई है जी हाम इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि तमाम खबरे सामने आ चुकी है कि प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी की मा यानि हीरा बेन अभी फिलहाल बिमार है उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया है और उसके ठीक एक दिन पहले उनके भाई का एकसिडेंट हो गया था जिसके बाद से यह कहा जा रहा है कि प्रधान मंतरी के उपर दोहरा दुक कहीं कहीं समय चल रहा है वो ठीक इनके लिए समय नहीं है आपको बता दे कि लगातार ये खबरे सामने आ रही है कि पिछले कुछ दुनों पहले ही ही हीरा बिन जो उनकी मा है सो वर्ष की हुई थी 18 जून को उनका जन्व दिवस था जिस मौके पर प्रधान मंतरी नरिंडर मोद में पिया मोदी ने अपने मा के सो वर्ष पूरे होने पर ये लिखा था कि आज मेरे जीवन में जो कुछ भी है मेरे व्यक्तित्व में जो कुछ जलकती है मेरे व्यक्तित्व में जो कुछ अच्छा है वो मेरी मा की दीन है और आज जब मैं या दिल्ली में बैठा हूँ या के पीछे मेरी मा का हाथ है इसके साथ ही आपको बता दें कि उन्ạo भावक पत्रश में यह भी लिखा था यह भी बया किया था कि किस तरीके से प्रदान मंत्री को पुराने दिन याद आ रहे हैं वह काफी भावक भी दिखा देते उन्होंने ये भी लिखा था कि अगर उनके पिता जी भी होते तो उन्होंने भी अपने सौवर्ष पूरे कर लिए होते लगातार अक्सर हम देखते हैं कि किस तरीके से प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी का जुड़ाव जो है वो अपने माता जी से है हलाकि आपको बता दे कि म जारा हमेशा ही देश की जनता देखती है कि जिस तरीके से पूरे देश की कमान प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी सम्हाल कर रखते हैं और कहीं ने कहीं उनको भी मा की जरूरत पढ़ती है तो ये बया करता है एक मा बेटे के प्यार के रिष्टे को बया करता है और इसे प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी की मां जल्धी स्वस्थ हो जाए, उन्होंने इस खुपसूर्ती को भी बया किया है राहुल गांधी ने, कि किस तरीके से मां और बेटे का जो रिष्टा है वो सबसे ज़्यादा पावन होता है, सबसे ज़्यादा पवित्र होता है, उन्होंने देखते हैं दर्शकों की किस तरीके से राजनीती के अलग माईने होते हैं लेकिन जब कुछ भावुक पल ऐसे आते हैं तो कहीं न कहीं एक जूट होती दिखाई देती है देश की जनता देश की राजनेता भी और यही कारण है कि आज राजनीती से हट कर प्रधान मंतरी नरि होता है अनन्त आम इसलिए कहने दर्शकों कि कि आप भी भली भाती जानते होंगे कि मा शब्द जो है वो खुद में ही इतना काफी है कि जब बच्चे को किसी भी तरीके से कुछ तकलीफ होती है किसी भी तरीके से कोई बच्चा रोता है कठिनाई होती है तो सबसे पहले चाह स्वस्थ होने की कामना कर रहा है इसके साथ ही आपको बता दे कि लगातार ये भी कहा जा रहा है कि प्रधान मंतरी नरेंडरें मोदी पर दोहरा दुख है क्योंकि कल बड़ी खबर सामने आई थी कि बाल-बाल बचे थे उनके भाई यानि की प्रहलाद मोदी उनके भाई के कार का एक्सिडेंट हो गया था आपको बता दी कि पीम मोदी के भाई की जो कार है वो डिवाइडर में जाकर टकरा गई थी इसके बाद से कुछ लोगों को गंभीर चोटे आई थी उनके बेटों को उनके पोतों को लेकिन अभी खबर सामने आई है आज स सतरीके से चिंदा करने की जरुवत नहीं है मैं ठीक हुँ इसके साथ ही उननों ने यह भी कहा था कि किस तरीके से सीट बेल्ट लगाना आवशक है और अचर्शाम में यह खबर सामने आ रही है माताप कि इस तरीके से यह भी खबर सामने आई है तो जहां उनकी माता स्थिति है वो ठीक है आपको बता दे कि उनकी तब्यत जिस तरीके से खराब होई उसके बाद से उन्हें यूएन महता इंस्टिट ऑफ कार्डियोलोजी एंड रिसरच सेंटर में भरती कराया गया है और सेंटर के हिसाब से हीरा बिन की जो स्थिति है वो ठीक है और प्रधान मंतरी नरिन्र मोदी के आने की खवर तेज हो चुकी थी कि उनकी माता की सिर्वी ठीक नहीं है तो प्रधान मंतरी जल्द आ सकते हैं तो कही न कहीं प्रधान मंतरी अपने माता से मिलने के लिए पहुँच चुके हैं और इसके साथ ये भी कहा जा रहा है कि गुजरात के मु मोदी के मा को देखने के लिए पहुँची है इसके साथ ही आपको बता दे यह भी देखा जा रहा है कि आज पुरा देश उनके लिए उल्य प्रार्थन कर रहा है राहूल गांधी principle कहा रहे हूए एंकी माता जल स्वस्त है इसके साथ ही जुन में ही उनकी माता ने अपने सो साल जो है वो पूरे किये थे अपना जम दिन मनाया था और इसके पहले हमने देखा था अगर उनकी मा की दुरिण निश्चता की मैं बात करूँ तो आपको जानकर हैरानी होगी कि जब वोट देने की बात आती है तो हीरा बेन यानि उनकी माता जो है प्रधान मं मंतरी नरिंडर मोदी इतने सामाने हैं इतने परिवार से जुड़े होए हैं और इतने जमीनी नेता हैं कि उनकी माता के संसकार उन पर आए हैं क्योंकि उनकी माता के संसकार तब देखने को मिले जब आपको बता दे कि प्रधान मंतरी नरिंडर मोदी गुजरात में वोट प्रियोक करती है इसके साथ ही आपको बता दे प्रधान मंत्री नरिंर मोनी भी लाइन में लगे वे दिखाए देते हैं और यही तरशाता है कि किसल से जमीनी स्तर पर उनकी माता जुड़ी हूई है। और वही संसकार प्रधान मंत्री नरिंडर मोदी के ऊपर जलकता है विखाई देता है इसके साथ ही कहीं न कहीं उनकी माता की खबरे जो हैं अब ही फिलहाल जो हेल्थ बुलेचिन जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि सब ठीक हैं इसके पहले उनके परिवार के कुछ हो और आज एक बार फिर से सभी लोग ये कामना कर रहे हैं कि उनकी माता जी जल से जल स्वस्त हो जाएं और फिलहाल सभी सुरक्षित है तो कहीं न कहीं जिस तरीके से प्रधान मंत्री नरिंडर मोदी अपनी माता से मिलने के लिए हॉस्पिटल बहुच चुके हैं इसके सा नरिंडर मोदी ने अपनी माता के पैर शुय थे उनसे आशिरवाद लिया था और उनके साथ बैठकर चाय पी थी और यह जो तस्वीरे हैं यह सोशल मीडिया पर वाइरल भी हुई थी फिलाल मैं यही दरख्वास करूंगी कि आप भी उनके माता की स्वस्त होने की कामना कर और दन्यूस से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद लगतार कयास लगाए जा रहे हैं कि उनके माता जी जल से जल स्वस्त हो जाएं तो पीम मोदी के उपर जो दुख की घड़ी है हम सब आशा करते हैं कि जल ही उनके परिवार के उपर से यह जो बला है वो टले और उनकी माता जी उनके भाई जल से जल स्वस्त हो जाएं तो आपका बहुत शुक्रिया दन्यूस से जुड़ने के लिए